तो we will start with first question of circular motion. Again twelfth में आपको टोटल 16 चैप्टर्स है, यू ऑलरेडी नो, और ये 16 chapters they are very interesting as far as CET JEE NEET is concerned. Concept clear होंगे तो क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व होता है। तो फर्स्ट थिंग इज, जो रिवीजन लेक्चर्स मैंने अपलोड किए हैं वो देख के आना कंपलसरी है, अदरवाइज फॉर्मूला पता नहीं होगा तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। वेरी सिंपल थिंग। पहला question, a particle P is moving in a circle of radius A with a uniform speed v, मतलब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का केस है और आपको पता है लीनियर स्पीड होता है v equal to r omega. C is the center of the circle and AB is diameter. When passing through B, angular velocity of P, P कौन है? पार्टिकल है। About A and C are in the ratio. तो पहले, सबसे पहले क्वेश्चन क्या है वो समझ लो। दो पार्ट है क्वेश्चन के। एक पार्टिकल P है which is moving in a circle of radius A. तो I just draw that. हमारे पास एक पार्टिकल है, we have some particle P which is moving in a circle of radius A. तो may, may not be visible, just a minute, background change कर लेते हैं, दिखेगा नहीं otherwise. Now it is okay. तो हमारे पास एक पार्टिकल था, that particle is moving in a circle. So you have this particle P. ये particle P circular motion perform कर रहा है। क्या बोला है आगे? ऑफ रेडियस ए. तो इस सर्कल का रेडियस है ए. तो radius of this circle, radius of the circle is A. तो सर्कल का रेडियस ए है। अच्छे से क्वेश्चन रीड करो क्योंकि काम का है ये क्वेश्चन, सिंपल भी है। C is the centre of the circle, इस सर्कल का सेंटर है C. A B is its diameter, तो A B is its diameter मतलब यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है दैट इज डायमीटर, और डायमीटर को क्या बोला है? A B. Good. When passing through B, मतलब जब ये बी पॉइंट से पास होगा, इस पॉइंट से पास होगा, angular velocity of P, P कौन है? पार्टिकल। तो angular velocity of particle P about A and C, important, about A and C are in the ratio. What do you understand by about A and C?
अबाउट ए मतलब centre is A, about C मतलब सेंटर इज सी, रिमेंबर। हाँ, तो सबसे पहले, सबसे पहले v इक्वल टू क्या होता है? आर ओमेगा। फिर ओमेगा क्या आएगा? V बाय आर। लेकिन v क्या है? कांस्टेंट है, इन्होंने बोला है, क्लियरली बोला है, with uniform speed. Uniform speed मतलब कांस्टेंट स्पीड। इसका मतलब v कांस्टेंट है तो omega is inversely proportional to r। आपको पूछा है रेशो, किसका रेशो? एंगुलर वेलोसिटी का, about A and about C. तो about A upon about C, this will be R C by R A. तो क्वेश्चन का मतलब सिर्फ इतना है कि एक बार आपको, एक बार आपको सेंटर लेना है ए और एक बार आपको सेंटर लेना है सी। अब मुझे बताओ, जब तुमने सी सेंटर लिया तो रेडियस कितना है? ए। और जब मैं ए सेंटर लूंगा two A, very good very good. तो जब आप सेंटर ए लोगे तो सर्कल जो है ना वो डबल रेडियस का बन जाएगा, तो कितना रेडियस हो जाएगा? ट्वाइस ए। तो दैट इज ऑल, इतना ही पता होना चाहिए था। तो क्वेश्चन वाज गुड, सिंपल। तो अबाउट ए मतलब सेंटर ए, जब सेंटर ए तो radius two A, about C तो सेंटर सी, सेंटर सी तो रेडियस इज ए। तो R C, what is R C? बताओ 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 फटाफट। A, what is R A? Two A. Therefore what will be the ratio? Omega R C is A और ये आ जाएगा टू ए, तो ratio is one by two, one is to two, one by two है क्या? है option number B. Done. Next question, okay, must be done by now. अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी is a very good question. A motorcyclist, motorcyclist moving with velocity of 72 kilometer per hour on a flat road. Flat road मतलब unbanked, banking किया नहीं, that is called as flat road. Takes a turn on the road at a point where the radius of curvature of the road is 20 meter. The acceleration due to gravity is 10 meter per second square. In order to avoid skidding, slip होने से बचाने के लिए, he must not bend with respect to the vertical plane by an angle greater than. तो क्वेश्चन पहले अच्छे से समझ लो, इंटरेस्टिंग है, सिंपल है। Motorcyclist moving with velocity of 72 kilometre per hour on a flat road, flat road था, टेक्स अ टर्न, बैंकिंग किया नहीं है रोड पे। तो अगर आपने कभी टीवी पे, यूट्यूब पे मोटरसाइकिल रेसिंग देखा होगा, तो जब टर्न आता है।
वो छोड़ दो, हमारे सिटी के रोड अच्छे होते तो तुमको यहीं दिख जाता, बहुत सारे स्टंट करने वाले लोग हैं। तो टर्न जब लेते हैं तो बाइक को क्या करते हैं पता है? बेंड करते हैं, थोड़ा सा बेंड करते हैं। तो for example, just for an example, imagine ये रोड था, इमेजिन ये बाइकर है, और जैसे ही टर्न आया तो बाइकर ऐसा बाइक को बेंड कर लेता है टर्न पे, specifically on turn the biker bends. तो ये बाइक है ना, ये बाइक है और ये वर्टिकल है। वर्टिकल क्यों ड्रॉ कर रहा हूँ? क्योंकि क्वेश्चन में बोला है। तो क्वेश्चन में क्या बोला है? मोटरसाइकिलिस्ट का स्पीड दिया है 72 kilometre per hour on a flat road, takes a turn on the road at a point where radius of curvature is 20 meter. The acceleration due to gravity is 10 meter per second square. In avoid, in order to avoid skidding, slip नहीं होना है, तो he must not bend with respect to the vertical plane by an angle greater than. बात ऐसी है, अगर बैंकिंग हुआ होता तो उसको बेंड करने की जरूरत ही नहीं थी, क्योंकि ऑलरेडी अगर बैंकिंग है तो in case of bank road, bank road में तो रोड ही, रोड के आउटरेज को तुमने ऊपर उठा लिया, तो उस केस में बाइकर को बेंड होने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन जब बैंकिंग नहीं होता है तो बाइकर को बेंड होना पड़ता है। अब प्रॉब्लम क्या है, ज्यादा बेंड हो गया तो गया। तो आपसे पूछा है कि what should be this angle, ये एंगल कितना होना चाहिए in order to avoid skidding. Do you remember angle of banking? Do you remember formula of angle of banking? क्या था? Tan theta equal to V square by R G. देखो बात ऐसा है, मैंने इसलिए बोला कि अगर बैंकिंग हुआ होता तो बाइकर को बेंड होना पड़ता क्या? नहीं, बराबर। लेकिन बैंकिंग नहीं है तो बाइकर को बेंड होना पड़ेगा क्या? यस, बाइकर को उतना ही बेंड होना पड़ेगा जितना एंगल ऑफ बैंकिंग होना चाहिए। मतलब वही फॉर्मूला अप्लाई कर दो, कौन सा? मतलब वही एंगल ऑफ बैंकिंग का formula tan theta equal to V square by R G. Simple simple V, चलो ठीक है, 72 किलोमीटर पर आवर था, 72 kilometre per hour, kilometre per hour को मीटर पर सेकेंड में कैसे कन्वर्ट करते हो? 5 बाई 18, गुड। वन जा फोर जा, दैट इज इक्वल टू 20, तो आ गया 20 मीटर पर सेकेंड, राइट। आर की वैल्यू कितनी बोली है, कितनी बोली है? 20। जी कितना बोला है? 10। तो tan theta equal to 20 square, मतलब 20 into 20, 20 square is 400, I know, लेकिन नीचे भी एक 20 है, कैंसिल हो जाएगा ना। आर की वैल्यू कितनी है? 20, और जी कितना है? 10। तो 20 और 20, 0 और 0, तो tan थीटा कितना आ गया? 2। तो थीटा कितना आ गया? Tan inverse of 2। तो angle by which the biker should bend is tan inverse of 2। तो answer should be tan inverse of 2 होगा, कहीं तो होगा, है ऑप्शन नंबर बी।
Next question, और road is 10 metre wide, width of road दे दिया आपको 10 metre, its radius of curvature is 50 metre, the outer edge, the outer edge is above the lower edge by a distance of 1.5 meter. This road is most suited for the velocity. तो पहले क्वेश्चन को अच्छे से समझ लो, सिंपल क्वेश्चन है। क्या बोला है? रोड इज 10 मीटर वाइड, ये रोड है 10 मीटर वाइड, तो विड्थ इज 10 मीटर, और इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर मतलब ये रोड जहां पर टर्न आएगा तो जहां टर्न आएगा तो वो कर्वेचर हो गया, और इस कर्वेचर का रेडियस मतलब आर कितना दिया हुआ है आपको, how much, 50 metre, तो 50 मीटर। आगे बोला है the outer edge, ये आउटर एज है, ये लोअर एज मतलब इनर एज है। Outer edge is above the lower edge by distance of 1.5। Banking में तुम ऐसा करते हो, ये आउटर एज तुमने यहां पहुंचा दिया, तो आउटर एज इज अबोव, ये, ये जो है ना ये लोअर एज का लाइन है, तो आउटर एज और लोअर एज में outer edge is above, above मतलब वर्टिकल डिस्टेंस मतलब हाइट, कितना हाइट दिया हुआ है ये 1.5, राइट। तो ऐसे क्वेश्चन में ना सिर्फ दिया क्या है वो आइडेंटिफाई करना is most important thing. Well by the way road का विड्थ कितना था 10 मीटर। अब तुम रोड को ऐसा रखो या उसको इंक्लाइन कर दो तो विड्थ कितना रहने वाला है सेम 10 मीटर। और विड्थ ऑफ रोड को नॉर्मली हम डिनोट करते हैं एस से, ये कितना है 10 मीटर। क्लियर यहाँ तक? अब आगे क्या बोला है, this is most suited for, most suited for मतलब मोस्ट सेफ स्पीड, याद है क्या formula, R G tan theta, under root of R G tan theta. Question नहीं समझा तो वापस समझा देता हूँ। एक रोड है, बैंकिंग कर दिया, कितना हाइट हो गया 1.5, विड्थ कितना था 10, रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है 50। क्या पूछा है, most suitable speed, under root of R G tan theta. R पता है यस, जी 9.8, tan theta पता है नो, तो फाइंड कर लो what is tan theta, opposite upon, मैंने पहले ही बोल दिया ये एस है तो ये भी क्या है एस है, तो एच बाय एस। तो what is H 1.5, what is S 10, right, बराबर, पक्का ना, श्योर श्योर। अरे हाँ या नहीं एक चीज बता दो, करेक्ट है क्या ये? हाइट 1.5 था क्या? यस। विड्थ 10 था क्या? यस, तो करेक्ट है, tan theta is right.
आर जी, अब एक काम करो, this is equal to under root of R, R कितना है 50, जी की वैल्यू को 10 ले लो, लेना 9.8 चाहिए था लेकिन हम 10 लेंगे, क्यों? क्योंकि tan theta में 1.5 बाय 10 है, 1.5 बाय 10, तो ये थोड़ा कैलकुलेशन हमारा सिंपल कर देगा। कैसे? 10 10 हो गया cancel, 50 into 1 is 50, 50 into half is 25, तो 50 इंटू 1.5 इज 75, तो ये आ गया under root of 75। Under root of 75 मतलब 25 इंटू 3, 5 रूट 3। रूट 3 की वैल्यू कितनी होती है? 1.732, वेरी गुड। तो 5 इंटू 1.732, 32 को छोड़ दो, 1.7 इंटू 5 बता दो, 8.5, रफली रफली 8.5, अप्रोक्सीमेटली 8.5 है क्या? Option number D, 8.5 metre per second. Next question, important question है। The length of seconds hand in a watch is 1 centimeter. The change in velocity of its tip in 15 seconds is. तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले you already know watch में तीन हैंड्स होते हैं। कौन से तीन hands? Minute hand, second hand and hour hand. Okay, तो लेंथ तो ठीक है, लेंथ सबका सेम हो सकता है, होगा, may be may not be. तो the idea here is, सिर्फ पता ही होना चाहिए जो सेकंड्स हैंड है, सेकंड्स हैंड ये एक राउंड कितने टाइम में खत्म करता है? 1 मिनट, मतलब 60 सेकेंड। तो what is time period of seconds hand? 60 seconds. Minute hand, minute hand कितने टाइम में खत्म करता है? 60 मिनट्स, मतलब what is time period? 3600 seconds. Hour hand एक राउंड कितने टाइम में खत्म करता है? हाँ, आवर हैंड कितने टाइम में एक राउंड खत्म करेगा? 12 आवर्स, 24 नहीं, 12, 12 आवर्स, राइट। तो टाइम पीरियड कितना हो गया? 12 इंटू 60 इंटू 60, ठीक है, that is okay, ये पता होना चाहिए। अब देखो होता क्या है आइडियली, ये कौन से टाइप का मोशन है पता है आपको? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। और किसका? टिप का। टिप मतलब बाउंड्री पे जो पॉइंट होगा उसका। यहाँ पे ये जो हैंड्स पे ये जो एरो हेड होते हैं ना, arrow head, they are performing uniform circular motion. अब बोलोगे टिप बाकी नहीं, बाकी भी कर रहे हैं, लेकिन तुमको लेंथ कितना दिया हुआ है? 1 सेंटीमीटर। तो लेंथ मतलब क्या? यहाँ से यहाँ तक। तो टिप is that particle जिसका रेडियस कितना है? 1 सेंटीमीटर।
बाकी के भी पॉइंट, सारे के सारे पॉइंट्स इस मिनट हैंड पे, सेकंड हैंड पे, आवर हैंड पे क्या परफॉर्म कर रहे हैं? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। लेकिन टिप ये वर्ड क्यों यूज किया? क्योंकि अगर उनको ये बताना है कि आप लोगों को रेडियस की वैल्यू कितनी यूज करनी है, 1 सेंटीमीटर, तो सेंटर से यहाँ तक 1 सेंटीमीटर होगा। That is why they always say tip. Tip मतलब boundary point, last point, pointer का जो टिप होता है वो। क्लियर? अब ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए अब तो 15 सेकंड बोला, 15 सेकंड बोला है। इमेजिन आपको सबको पता ही है 15 सेकंड्स में, 15 सेकंड्स में कितना, कितना एंगल कवर होता है, कितना? 90। क्यों 90? क्योंकि आपको यू ऑलरेडी नो, स्टार्ट यहाँ से अगर हुआ तो 15 सेकंड में 90, राइट? 30 सेकंड में 180, वेरी गुड, फाइन, राइट? लेकिन अगर मुझे अभी 15 सेकंड पूछा है, फिर कोई क्वेश्चन में 30 सेकंड भी पूछ लेंगे, फिर कोई क्वेश्चन में 60 सेकंड भी पूछ लेंगे, किसी क्वेश्चन में 45 भी पूछ लेंगे। तो इन जनरल मुझे फॉर एनी एंगल फॉर्मूला बनाना है, तो कैसे बनाते हैं वो सही से पहले समझ लो। Imagine, imagine initially, initially particle यहाँ पे है, I know it goes clockwise, मुझे पता है क्लॉक है तो क्लॉकवाइज ही जाएगा ना वो, अब क्लॉक है तो एंटी क्लॉक से जाएगा नहीं, वो जाएगा क्लॉकवाइज। मैं जानबूझ के थोड़ा सा वेरिएशन करूँगा सिर्फ समझने के लिए। ये बी पॉइंट है, राइट? एंगल यहाँ पे कितना बना? 90। लेकिन generally for some angle, for any angle, let us say, let us say यहाँ से स्टार्ट हुआ था, बी पॉइंट से स्टार्ट हुआ था, इसको बी पॉइंट बोलो, ए पॉइंट बोलो, आपकी मर्जी। और आफ्टर सम टाइम वो पहुँच गया ए पे। आफ्टर सम टाइम, मैंने 15 सेकंड नहीं बोला, 15 सेकंड बोलूँगा तो एंगल कितना बनेगा? तो मैंने क्यों नहीं बोला? क्योंकि पहले मैं जनरल फॉर्मूला बना के दूँगा, उसके बाद फिर हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो we are working here general formula. ये मोशन कौन से टाइप का मोशन है? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में स्पीड क्या होता है? कांस्टेंट, और डायरेक्शन टेंजेंट। मतलब जब पार्टिकल यहाँ था तब स्पीड था v अलोंग टेंजेंट, जब पार्टिकल यहाँ है तो भी स्पीड है v अलोंग टेंजेंट। इसको मैं बोल दूँगा V B equal to V, just v, और इसको मैं बोल दूँगा V A equal to V, क्योंकि speed is not changing, what is changing is direction only, सिर्फ डायरेक्शन चेंज हो रहा है। यहाँ तक क्लियर? तो एक बात बताओ, पार्टिकल बी से ए गया तो ये जो रेडियस वेक्टर है इसने कुछ एंगल बनाया होगा थीटा, इसको क्या बोलते हो? Angular displacement. हम जब बैंकिंग ऑफ रोड का केस देख रहे थे तब मैंने आपको बताया था कि अगर दो लाइन में एंगल थीटा है।
तो उन दोनों लाइंस को परपेंडिकुलर लाइंस में भी एंगल थीटा है। याद है क्या? If two lines have angle theta then the perpendicular drawn to this two lines also have angle theta. तो ये थीटा है, और आपको पता है वेलोसिटी मतलब क्या होता है? वेक्टर। और आपको पता है वेक्टर को तुम जहाँ चाहो वहाँ उठा के रख सकते हो, प्रोवाइडेड तुमने डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड चेंज नहीं किया। तो मैंने उसको उठा के यहाँ रख दिया, तो will it make any difference? No. मैंने डायरेक्शन चेंज किया क्या? नहीं। हमने मैग्नीट्यूड चेंज किया क्या? नहीं। तो क्या है ये? सेम है। ये कौन था? वीबी। तो फिर ये कौन है? वीबी, राइट? पक्का। अब देखो ये टेंजेंट है ना, हमेशा रेडियस को होता है परपेंडिकुलर, मतलब इन दोनों में एंगल कितना है? 90। तो टेंजेंट इसको परपेंडिकुलर है, यहाँ पे भी टेंजेंट इसको परपेंडिकुलर है, एंगल कितना है? 90। मतलब ये लाइन और ये लाइन, ये दोनों रेडियस वेक्टर को क्या है? परपेंडिकुलर। तो अगर इन दोनों में, इन दोनों लाइंस में एंगल अगर थीटा है तो इन दोनों लाइन में कितना होगा? थीटा। Very good, clear. तो ये पता होना चाहिए आपको, ये थीटा है तो ये भी कितना है? Theta. Theta, good. Then ये है change in velocity. This is nothing but change in velocity, मतलब क्या? Delta V. This is what delta V. आप बोलोगे चेंज कैसे हो गया? स्पीड चेंज नहीं हुआ, क्या चेंज हुआ? Direction. Velocity is a vector quantity, speed change हो या डायरेक्शन चेंज हो, there is change in velocity, बराबर। तो क्या चेंज हुआ यहाँ पे? वेलोसिटी। क्या चेंज हुआ यहाँ पे? Velocity. What is change in velocity? Delta V. Clear? थोड़ा पहले पहले लगेगा टफ, लेकिन बहुत सिंपल है। ये बना लोगे तो ऐसे पाँच क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे। What we are doing here is, case था घड़ी का, हमने घड़ी को रख दिया साइड में, हम आ गए नॉर्मल सर्कुलर मोशन पे, इन शॉर्ट, क्योंकि यूसीएम लिया, सर्कुलर मोशन घड़ी का कांटा हो या कोई भी पार्टिकल हो, यूसीएम तो यूसीएम है तो यूसीएम है। बी पे था तब स्पीड we थी, ए पे था तब भी स्पीड we थी, सिर्फ डायरेक्शन हुआ चेंज। बी से ए में जाने में एंगुलर डिस्प्लेसमेंट इज थीटा, तो ये एंगल भी थीटा। आपको पूछा है what is change in velocity. Change in velocity मतलब ये सामने का साइड, हाँ, डेल्टा वी. गुड। अब, अब इसको भी फिलहाल रख देते हैं साइड में, बाद में देखेंगे इसको। टेल मी वन थिंग, अगर मेरे पास ऐसा एक ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल है, हम्म, तो what is C? Under root of A square plus B square, मतलब C square equal to A square plus, very good. Let us से मेरे पास ऐसा एक ट्रायंगल है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, इसमें एंगल थीटा है। अब बताओ व्हाट इज सी?
Under root of A square plus B square plus two A B नहीं होता है, minus two A B cos theta होता है, उसको बोलते हो कोसाइन रूल। क्या बोलते हैं इसको? Cosine rule. Pythagoras theorem यहीं से आता है बाय the way. हमको सी चाहिए, सी चाहिए तो C square equal to C square चाहिए ना, तो सी को छोड़ देना, लेफ्ट हैंड साइड पे सी लिख लिया, राइट हैंड साइड पे नहीं लिखना है, तो कौन बचा? ए और बी, तो A square plus B square. ये तब अगर सी हाइपोटेन्यूज होता तो, सी हाइपोटेन्यूज है क्या? नहीं, तो minus two A B cos of theta, where theta is angle between A and B, ये है, इसको बोलते हैं कोसाइन रूल। क्या बोलते हैं इसको? Cosine rule. अब अगर देखो लॉजिकली ए ऐसा होता, बी ये होता, सी क्या बन गया? हाइपोटेन्यूज, बराबर। What is angle between A and B in this case? What is cos 90? हाँ, तो फिर क्या आ गया? C square equal to A square plus B square. तो पाइथागोरस थ्योरम यहीं से बन जाता है फिर, राइट। इन जनरल जब एंगल्स 90 डिग्री नहीं हो तो उस केस में अगर आपको एक साइड फाइंड करना है तो you use this formula. C find करना है ना, तो C square equal to left hand side पे सी स्क्वायर आ गया, राइट हैंड साइड पे नहीं आएगा, A square plus B square minus two A B cos theta, right. अगर सपोज, सपोज, सपोज ये थीटा वन है सपोज, और मुझे ए स्क्वायर फाइंड करना होता तो बताओ फॉर्मूला क्या बनेगा? A square equal to B square plus C square minus, minus two B C cos theta, cos theta one. Very good. तो चलो ठीक है, अब मैंने ये क्यों बताया, ये इधर ध्यान दो, ये सी अननोन था, यहाँ पे डेल्टा we unknown है, तुमको क्या पूछा है? चेंज इन वेलोसिटी। क्या पूछा है? पढ़ो, चेंज इन वेलोसिटी। तो हमारे पास जो ट्रायंगल है उसमें अननोन कौन है? डेल्टा we, क्योंकि फाइंड वो करना है। तो मैं काम करता हूँ, इसको लिख देता हूँ डेल्टा we, तो ये क्या बन जाएगा? Delta V square. एक साइड यहाँ पे हमारे पास जो साइड था ये कौन था? वी ए। तो ये साइड हमारे लिए कौन है? वी ए। तो यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं? वी ए स्क्वायर, यह है वी बी, वेरी गुड। तो दिस इज वी बी, तो plus V B square minus two V B cos of theta. Good, clear. लेकिन वी ए और वी बी का मैग्नीट्यूड क्या है? Same, that is equal to V. V है ना, स्पीड क्या है? कांस्टेंट। कितना लिया हमने? वी। तो what is V A and V B magnitude wise? V. तो फिर यहाँ सब्सटीट्यूट कर दो, तो जस्ट सब्सटीट्यूट एंड डन।
तो अब क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ पे सिर्फ कर देंगे सब्सटीट्यूट। तो delta V square equal to V square plus V square minus two V into V cos theta. Two V square minus two V square cos theta, two V square आ गया common, one minus cos theta. Good, very good. What is one minus cos theta? Two sine square theta by two, two sine square theta by two. तो delta V square equal to two V square two sine square theta by two. तो ये आ गया आपके पास delta V square equal to four V square sine square theta by two. तो delta V equal to two V sine theta by two, बराबर, correct. Where angle theta is the angle between initial position and, तो what is change in velocity का formula? Delta V equal to two V sine theta by two. अब मैंने क्यों बना के दिया फॉर्मूला, मैं बताता हूँ, पहले क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं फिर बताता हूँ। अब आपको बोला है length of, length of second hand in a watch is 1 centimetre, the change in velocity of its tip in 15 seconds is, 15 second में सेकेंड हैंड यहां से आ गया यहां पे, तो एंगल कितना है, तो थीटा कितना है? आपको क्या पूछा है, change in velocity. General formula क्या बना लिया तुमने, two two V sine theta by two. Theta कितना है, तो two V sine ninety by two, sine forty five, right, one by root two, तो two V by root two, two by root two is root two, root two V. तो delta V equal to root two V. V पता है कि हमको नहीं पता, लेकिन वी क्या होता है पता है, आर ओमेगा। लेकिन आर पता है क्या है, लेंथ ऑफ सेकेंड हैंड, कितना दिया है, और आंसर भी किसमें दिया है, सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1। ओमेगा पता है क्या आएगा, two pi by time period. अब सेकेंड हैंड है तो सेकेंड हैंड का टाइम पीरियड कितना होता है, मैंने स्टार्ट ही यहां से किया था, कितना, 60 सेकेंड्स, वन जा एंड थर्टी जा, तो root two pi by thirty ये आना चाहिए डेल्टा we. देखो तो root two pi by thirty दिखता है कहीं पे, option number D, pi root two by thirty centimetre per second. Shortcut हो गया एकदम, राइट। अब, अब अगर चेंज इन मोमेंटम पूछा होगा, what is momentum, mass into velocity, तो change in momentum is change of mass into velocity. अब अगर घड़ी का कांटा नहीं है, कोई पार्टिकल है, पार्टिकल चक्कर लगा रहा है, मास कम होता है क्या उसका, तो मास क्या है, तो एम बार, तो क्या आ जाएगा डेल्टा वी. और डेल्टा वी क्या है, टू वी साइन, मतलब two M V sine theta by two. मैंने ये इसके लिए बना के दिया कि change in momentum change in velocity हो तो डायरेक्टली ये फॉर्मूला यूज कर लेना। अब पक्का क्लियर समझ गया?
तो 30 सेकेंड में क्या होगा बताओ? और what is the change in speed in 30 seconds? 15 second के तो कर लिया ना तुमने, तो 30 सेकेंड में कितना एंगल बनेगा? यहां से यहां आएगा 180, तो थीटा कितना है? 180। 180 बाई 2 कितना है? साइन 90 कितना है? 1, तो क्या आएगा? 2v। क्या आएगा? 2v। 2v आएगा, वेरी गुड। तो वो आ जाएगा आपके पास 2v। तो 2v, लेकिन v क्या था? आर ओमेगा, तो 2v मतलब 2r ओमेगा। R कितना है? 1, ओमेगा कितना है? 2 पाई बाय 60, बराबर। ये 4 है, नीचे 60 है, 15, पाई बाय पाई बाय 15, ये 4 है, नीचे 60 है, तो पाई बाय 15 सेंटीमीटर पर सेकेंड। अगर 45 सेकेंड बोला होता तो 270, बराबर है ना? एंगल कितना बनेगा? 270। 270 बाई 2, 135। What is sine of 135? 1 by root 2, क्योंकि sine of 135 sine of 90 plus 45, sine of 90 plus 45 is cos of 45, cos of 45 is 1 by, answer same आएगा, आंसर सेम आएगा। गुड। तो रिमेंबर, सिर्फ एक क्वेश्चन के पीछे नहीं पड़ना है। You always have to think something like this, जिसमें आपके ना एक तीर से 10 निशान लग गए, चेंज इन मोमेंटम हो गया, चेंज इन स्पीड हो गया, वेलोसिटी हो गया मतलब, राइट। और अलग अलग एंगल के लिए हो गया। 15 सेकंड बोला तो तुमको पता है delta V is two V sine theta by two, put here 15 मतलब कितना एंगल 90, 30 सेकंड मतलब डन, खत्म। तो it is not expected that you write down what is cosine rule, ये फॉर्मूला कैसे आया वो मैं पीडीएफ में रखूंगा, you may work it out for yourself, पहले खुद से कोशिश करो। नंबर 2, क्या कोई अल्टरनेट मेथड है? ऑफ कोर्स है। As he said, can we solve this by vectors? Of course you can solve it by vectors. कैसे करते बता देता हूँ, लेकिन फिर वो लिमिटेड टू 1 या 2 केस हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी वेक्टर्स का यूज करके कैसे सॉल्व करोगे देखते हैं। डन। तो अभी वेक्टर्स का यूज करके कर लेते हैं सॉल्व। तो मेथड नंबर 2, 15 सेकेंड बोला था हमको, तो 15 सेकेंड मतलब पहले यहां था, अब यही यहां पे आ गया, राइट। और आपको पता है डायरेक्शन इज ऑलवेज टेंजेंट, तो वो बोलने की जरूरत तो है नहीं, ये ऐसा है, ये यहाँ पे आ गया। गुड। मान लेते हैं ये इनिशियल पॉइंट ए था, इनिशियल पॉइंट ए, तो speed V A is V, velocity vector का मैग्नीट्यूड आ गया, ये V B, speed is again V, correct. तो इस वेक्टर में मतलब वी ए वेक्टर में और वी बी वेक्टर में सिर्फ ये वी ए वेक्टर यहाँ पे उठा के रख दिया मैंने, क्योंकि मैंने अभी बताया वेक्टर को तुम जहाँ चाहो वहाँ पे मूव कर लो। तो इनिशियल पॉइंट था ए, फाइनल पॉइंट है बी, इस वेक्टर को यहाँ पे रख दिया, तो what is this V A equal to V, right, correct. दोनों वेक्टर क्या है एक दूसरे को परपेंडिकुलर है, वेरी गुड। तो दो परपेंडिकुलर वेक्टर्स का रिजल्टेंट कहाँ जाता है? हाँ, अलोंग डायगोनल। ये आ गया लेटर से डेल्टा वी, सिर्फ नाम इसको बोल रहा हूँ मैं डेल्टा वी। तो आपको पता है दो परपेंडिकुलर वेक्टर्स का रिजल्टेंट क्या होता है, पता है? Under root of A square plus, यहाँ तो वी ए भी वी है और वी बी भी वी है, क्योंकि दोनों का स्पीड क्या है, सेम। तो under root of two times of V square, तो root two times of V, यही था, राइट। लेकिन, लेकिन एक स्पेसिफिक केस है फॉर 90 डिग्री। अगर मैंने कुछ और एंगल बता दिया, मैंने बोल दिया चलो 45 डिग्री का एंगल हुआ, तो फिर क्या करोगे? फिर तो वापस इसको चेंज करके वापस फॉर्मूला बनाना पड़ेगा ना। उस केस में क्या लिखोगे? Under root of V square plus V square minus two V square cos theta. तो डायरेक्टली कर लो, सीधा एक फॉर्मूला बना लो, done. Next question, a circular road of radius 1000 meter has banking angle 45 degree. The maximum safe speed of a car, maximum, most नहीं, maximum of a car having mass 2000 kilogram will be if the coefficient of friction between tire and road is 0.5. तो अगर याद है तो ठीक है, नहीं याद है तो फिर मैं बता देता हूँ। V equal to, structure is same, under root of R G tan theta mu S 1 mu S tan theta. तो स्ट्रक्चर रिमेन्स सेम, सिर्फ मैक्सिमम अगर बोला होगा तो इधर प्लस इधर माइनस, और अगर मिनिमम बोला होगा तो ऊपर माइनस नीचे प्लस। गुड, तो ये हो गया फॉर्मूला। आपको सिर्फ यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करना है वैल्यू। आर की वैल्यू कितना दिया हुआ है? 1000। अब 1000 दिया मतलब टेन रेस टू थ्री। तो एक काम करते हैं ना, जे की वैल्यू को भी लिख लेंगे 10। You know tan of 45 is 1, तो tan of 45 minus 0.5 plus sorry upon 1 minus 0.5 into tan 45। तो v equal to 10 raise to 3 और 10, 10 रेस टू 4, उसका रूट 100 है ना। Tan 45 is 1 plus 0.5 upon 1 minus 0.5, क्योंकि tan 45 is 1, 1.5 upon 0.5 मतलब रूट थ्री। तो ये आ जाएगा v equal to 100 under root of 1.5 upon 0.5, मतलब थ्री जा हो गया ये, दिस इज वन जा एंड थ्री जा।
तो वन जा एंड थ्री जा। What is root three value? तो v equal to hundred into hundred into one point seven three two, मतलब कितना? One seventy three point two metre per second. Option number A one seventy two. अब बोलोगे कि वन सेवेंटी टू क्यों नहीं आया? जी की वैल्यू क्या ली तुमने? टेन बोला है क्या? नहीं, तो क्या लेना चाहिए? नाइन पॉइंट एट। इसलिए हमारा आंसर थोड़ा सा ज्यादा आएगा क्योंकि हमने जी की वैल्यू ज्यादा लिया है। अगला question, if a particle covers half the circle of radius r with constant speed, देखो स्पीड कांस्टेंट अगर है, स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड है स्केलर क्वांटिटी है, पहले ये दिमाग में रख लेना, speed is a scalar quantity. Then momentum change is mvr, change in kinetic energy is half mv square, change in kinetic energy is mv square, change in kinetic energy is zero. Energy भी स्केलर है, स्पीड भी स्केलर है। पार्टिकल अपने मोशन में हाफ सर्कल कंप्लीट बोला है, पार्टिकल कवर्स हाफ सर्कल। तो सपोज पहले वो ए पॉइंट पे था, अब वो बी पॉइंट पे आ गया, राइट, करेक्ट। स्पीड चेंज हुआ क्या? नहीं हुआ। वेरी गुड, स्पीड चेंज नहीं हुआ क्योंकि स्पीड क्या है? कांस्टेंट। और काइनेटिक एनर्जी ये स्पीड पे डिपेंड करता है कि वेलोसिटी पे? अच्छे से सोच के बताओ, स्पीड पे, क्योंकि kinetic energy is also scalar. Change in velocity बोला होता तो वेक्टर होता है, लेकिन काइनेटिक एनर्जी क्या है? स्केलर है। Energy is always scalar, work is scalar, energy is scalar, heat is scalar, potential energy is also scalar, right. तो ए से बी में आने पे वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हुआ? यस। वेलोसिटी में चेंज हुआ? यस। स्पीड में चेंज हुआ? अगर स्पीड में चेंज नहीं हुआ तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज हुआ? नहीं, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी किस पे डिपेंड करता है? Mass into speed square, half M V square. Mass तो चेंज होता नहीं है। ऐसा होगा कि यहाँ पे हंड्रेड किलो, यहाँ पे आते आते बीस किलो हो गया, ऐसा होता है? ऐसा होता तो फिर हर कोई रनिंग करना जाता सुबह सुबह, गए फिफ्टी किलो था, आए फोर्टी फाइव है, गुड। ऐसा नहीं होता है ना, और आधे ही चक्कर में कम हो गया, वैसा तो होता नहीं है। तो एनीवेज, जब स्पीड चेंज नहीं होता काइनेटिक एनर्जी चेंज हुआ क्या? अब तो what is change in kinetic energy? Zero. Theory question है ये, राइट। फिर बोलोगे मोमेंटम का क्या, तो चलो मोमेंटम का क्या वो भी देख लेते हैं। नहीं नहीं, वो, वो आपको चेंज इन वेलोसिटी से फाइंड करना है।
ये ए पॉइंट पे स्पीड कितना है? V. बी पॉइंट पे स्पीड कितना है? V. चेंज इन वेलोसिटी कितना है? अभी बताया था मैंने, two V sine theta by two. तो two V sine of one eighty by two, मतलब basically two V, because sine ninety is one. What is change in momentum? Mass into change in velocity, बराबर। तो मास इंटू टू वी, तो what is change in momentum? Two M V, बराबर। यहाँ पे क्या बोला है? Momentum change is M V R. M V R बोला तो they are asking you change in angular momentum. क्या पूछ रहे हैं वो? Change in angular momentum. You know what is the formula of angular momentum? पता है? पता है? नहीं पता? Angular momentum is itself R P, R into P, या फिर एम वी आर। पी क्या होता है? एम वी। पी क्या होता है? मास इनटू वेलोसिटी ना। तो what is angular momentum? M V R. तो what is change in angular momentum? Radius change हुआ? नहीं। मास चेंज हुआ? नहीं। तो आर और एम क्या है? कांस्टेंट है। चेंज क्या हुआ? लेकिन कितना चेंज हुआ? Two V. तो what is the change in two M V R? इन्होंने क्या बोला है? तो सही है क्या? तो ऑप्शन नंबर डी। ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, I am just telling you कि स्टार्ट करो, पहले क्वेश्चन पढ़ लो। हाँ, हाफ सर्कल कंप्लीट हुआ है, रेडियस are है, स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है तो काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी स्केलर है, scalar kinetic energy scalar speed पे डिपेंड करता है, तो स्पीड चेंज नहीं तो काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं, तो directly option number D, nothing to solve, लिखना भी नहीं इसके लिए, सॉल्व करने से कुछ नहीं है। A cyclist goes round a circular path of circumference 34.3 meter. Cyclist है, it goes round a circular path of circumference. Circumference मतलब, circumference मतलब, circumference मतलब 2 पाई आर. तो circumference कितना दिया है? 34.3। पहले क्वेश्चन पूरा पढ़ लो, नहीं तो रेडियस लिख दोगे, वो रेडियस नहीं, वो क्या है? Circumference. In in root 22 seconds, मतलब एक चक्कर कंप्लीट करने में कितना टाइम लग गया, और एक चक्कर के लिए जो टाइम लगता है उसको क्या बोलते हो? Time period. तो क्या दिया है आपको? टाइम पीरियड। क्या दिया है? Capital T. The angle made by him with the vertical will be. तुमको याद है वो मोटरसाइकिलिस्ट क्या कर रहा था? बेंड होके चल रहा था। तो साइकिलिस्ट क्या करेगा? बेंड होके चलेगा। नहीं चलेगा तो it will be thrown outside, क्योंकि सर्कुलर ट्रैक पे सेंट्रीपिटल फोर्स उसको लाना पड़ेगा, और बैंकिंग तो हुआ नहीं तो क्या करेगा? झुकेगा, बेंड होगा, बराबर। गुड। टाइम पीरियड दिया है आपको, यस। और क्या दिया है आपको? टू पाई आर सर्कमफरेंस दिया। क्या पूछा है आपको? एंगल। तो कैसे सॉल्व करोगे?
कैसे सॉल्व करोगे? फास्ट। हमने मोटरसाइकिल केस में कौन सा फॉर्मूला यूज किया था? Tan theta equal to V square by R G. Very good. तो यहाँ पे भी वही करना है। तो theta equal to tan inverse of V square by R G. Do you know what is V? 2 pi r by O, वैसा भी कर सकते हो, वेरी गुड, क्योंकि what you are saying is V equal to R omega. तो V equal to R omega, what is omega? 2 pi by T. Very good. तो V equal to 2 pi R by T चलेगा ये भी, ये तो ऑलरेडी है तुम्हारे पास, 2 पाई आर बाई टी मिल जाएगा यहाँ से। तो V मिल गया आपको, V, V आपके पास आ गया 2 पाई आर बाई टी। ये कितना है? 34.3। टी कितना है? रूट ऑफ 22। लेकिन इसका क्या करना है, इसको स्क्वायर, क्योंकि वहां पे क्या चाहिए? स्क्वायर। तो 34.3 का स्क्वायर, मैं बताता हूँ कैसे करना है। और रूट ऑफ 22 का स्क्वायर इज 22, राइट। अब therefore theta equal to tan inverse of, एक छोटा सा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है, बता रहा हूं, V square by R G, सही है। We square मिल गया तुमको, आर कहां से लाओगे? आर, आर क्या आएगा? आर, एग्जैक्टली, गुड। तो इसके लिए कैलकुलेशन सिंपल करने के लिए एक ट्रिक समझ लो, सही है, गलत कुछ नहीं है, everything is right, nothing wrong, but just, just keep one thing in mind. इसके बाद ना मैं अगर एक स्टेप चेंज करता तो थोड़ा कैलकुलेशन सिंपल हो जाएगा। Theta equal to tan inverse of what is V? R G, R omega, sorry, what is V? R omega, R square omega square upon R G. एक आर, एक आर, ये और एक मेथड है। Then theta equal to tan inverse of R omega square, omega is 2 pi by T, बराबर, इसका स्क्वायर, और अपॉन में क्या है? जी, अपॉन में क्या है? जी। गुड, यहां तक क्लियर। तो theta equal to tan inverse of, देखो ऐसा है, ये 2 पाई का स्क्वायर है, तो 2 पाई का स्क्वायर मतलब पता है क्या होता है? 2 पाई इंटू 2 पाई, जानबूझ के ऐसा लिख रहा हूं। नीचे क्या है? जी टी स्क्वायर है। ऐसा क्यों लिखा? ये 2 पाई आर बन गया, तुमको पता है 2 पाई आर कितना है, कितना है? 3 into 2 pi, that is 6.28। 2 is 2, pi is 3.14 into 2 is 6.28। G की वैल्यू 10 मान लो, मान लो 10, देखेंगे। रूट ऑफ 22 का स्क्वायर that is 22। हो गया, सॉल्व हो गया, आ गया आंसर, आ गया ना आंसर।
अरे आंसर आ गया। नहीं बताता हूं मैं आंसर कैसे आया। न्यूमरेटर में क्या क्या है? 34.3 मल्टीप्लाइड बाय क्या है? 6.28 डिवाइड बाय पता है क्या है? Two hundred and two hundred and twenty. वो क्यों? क्योंकि हमने जी की वैल्यू कितनी ली, लेनी कितनी चाहिए थी। ओके, आ, वो चलता रहता है गड़बड़, उसका छोड़ दो। तो ऊपर था two one five point whatever it is, two one five point four zero four, ये न्यूमरेटर था आपका। डिवाइड बाय तुमने क्या किया, 22 इंटू क्या, 9.8। तुमको दिख रहा है कुछ? 0.99999 मतलब कितना, 1। You know what is tan inverse of 1? तो वही तो मैंने बोला, आंसर आ गया, आंसर आ गया, कहाँ गया? ऑप्शन ए। तो ये हम लोगों ने 9.8 यूज करना है, तो दिस इज 9.8। तो इन that case ये 1 बन जाएगा, tan inverse of 1 is 45 degree. Good, next question done. If a cyclist is moving with a speed of 4.9 meter per second, अभी एक चीज और समझ लो, स्पीड ऑफ साइक्लिस्ट 4.9 बोला है, मतलब जी की वैल्यू 9.8 यूज करना है, नहीं तो ऐसा वियर्ड नंबर क्यों देते 4.9, और 5 बोला है तो जी की वैल्यू 10 यूज करना है, तो कैलकुलेशन थोड़े से कम होंगे। देखते हैं फिर भी आगे जाके क्या है। Cyclist moving with a speed of 4.9 metre per second on a level road, level road मतलब अनबैंक्ड रोड, लेवल मतलब फ्लैट रोड है वो, राइट, बैंकिंग नहीं किया वहां पे। Can take a sharp circular turn of radius 4 metre, मतलब आर भी दे दिया। Then the coefficient of friction between the cycle tyres and the road is, जब बैंकिंग नहीं होता तो centripetal force is purely provided by force of static friction. तुमने तो एक्चुअली वो डिराइव भी किया है, लेकिन मैं वापस बता देता हूँ। Centripetal force is equal to force of static friction. This is equal to mv square by r. This is equal to mu mg. हाँ, mu s mg. Mu times of normal reaction. Normal reaction is mg. Cancel and आपको क्या पूछा है? Mu s. क्या पूछा है आपको? Mu s. तो what is mu s? V square by rg. Right? Good. बन गया फॉर्मूला। V की वैल्यू कितने दी है?
तो 4.9 इंटू 4.9, आर कितना दिया है? 4, जी कितना यूज करना है? वन जा एंड टू जा, वेरी गुड। 4.9 अपॉन 8, 4.9 बाई 8, 0.61, पक्का? श्योर श्योर नहीं, अगर नहीं कॉन्फिडेंस है तो फिर और सिंप्लीफाई करो, करते रहो करते रहो। ये ना 4.9 है, मैं इसको 4.8 लिख देता हूँ, वन जा एंड 1.2 जा, ये 2 है और ऊपर 1.2 है, वन जा एंड 0.6, तो 0.6, तो 0.6 मतलब 0.61, option number C. Next question done. A body of mass 1 kilogram is tied to one end of string. अच्छा, body of mass 1 kilogram tied to one end of string is revolved in horizontal circles of radius 0.1 meter with a speed of 3 revolutions per second. Assuming the effect of gravity is negligible, then the linear velocity, acceleration and tension in the string will be. हमारे पास एक स्ट्रिंग है, उसके एक एंड पे 1 किलोग्राम का मास है, समथिंग लाइक दिस। तो ये मास है, इमेजिन दिस इज 1 किलोग्राम। अब मैं करूँगा नहीं तो टूट जाएगा स्क्रीन। और इसको हॉरिजॉन्टल सर्कल में रोटेट, वर्टिकल नहीं है, वर्टिकल इज लाइक दिस, हाँ, हॉरिजॉन्टल सर्कल, हॉरिजॉन्टल सर्कल मतलब ऐसा ऐसा उसको घुमाया, राइट, सिंपल। तो क्या क्या पूछा है आपको? रेडियस दे दिया, रिवोल्यूशन कितने हो रहे हैं एक सेकेंड में? तीन, 3 रिवोल्यूशन पर सेकेंड। तो ये एन है कि ओमेगा है? अरे आरपीएस आरपीएम क्या होता है? एन, तो ये एन है, वहाँ से ओमेगा मिल जाएगा क्या आपको? यस, कैसे मिलेगा? 2 पाई एन, वेरी गुड। क्या पूछा है आपको? लीनियर वेलोसिटी। और क्या पूछा है आपको? एक्सेलरेशन। और क्या पूछा है आपको? टेंशन। और तो कौन सी बड़ी बात है? V equal to R omega, omega is 2 pi n, R is 0.1, 0.1 बोला है ना? यस, 2 पाई एन, एन कितना दिया है? 3, 3 बराबर, सही है। 6 into 0.1 into pi, that is 3.14। कुछ नहीं करना, सिक्स थ्री जा एटीन, कितना? 18, और एक पॉइंट शिफ्ट करना पड़ेगा।
Option A. Okay, हो गया खत्म। वेल वेट, इतनी घाई नहीं, क्योंकि नन ऑफ दिस, बाकी दो चेक करना बाकी है, एक्सेलरेशन एंड टेंशन, राइट? तो ये भी चेक करना पड़ेगा, एक्सेलरेशन एंड टेंशन चेक करना पड़ेगा आपको, तो डायरेक्टली मत लिख देना ऐसा। What is acceleration? R, R alpha, good, very good, R alpha. लेकिन अल्फा फाइंड करोगे कैसे करोगे? नहीं, क्या करोगे? हाँ, V square by R. What is saying, is it correct? V square by R. Circular motion में ये यूनिफॉर्म है, ऊपर से यूनिफॉर्म है ना ये। What is acceleration? Centripetal. तो व्हाट इज सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन? अरे थोड़ा सा, थोड़ा सा क्वेश्चन को पहले पढ़ लो। मास दिया है, रेडियस दिया है, स्पीड दिया है, और आपको बोला है ग्रेविटी का इफेक्ट निग्लेक्ट करना है, मतलब मोशन क्या है? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। उसमें एक ही एक्सेलरेशन होता है, दैट इज सेंट्रीपिटल। उसके तीन फॉर्मूला है, V omega R, R omega square और वी स्क्वायर बाय आर। अब यहाँ पे V square by R use करना ज्यादा आपको सिंपल पड़ेगा फॉर टू रीजंस। एक तो पता है वी, पता है ना वी कितना है, वी 1.88, इसका क्या करोगे स्क्वायर, आर कितना है 0.1, 1.88 मतलब 1.9, व्हाट इज 1.9 का स्क्वायर? 19 का स्क्वायर बता दो, 361, तो 1.9 का स्क्वायर कितना होगा? 3 पॉइंट और नीचे 10 पावर माइनस वन, ऊपर जाएगा तो, ऊपर जाएगा तो, तो 36.1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, 35.5। 36.1 क्यों आया? क्योंकि हमने रफ कैलकुलेशंस किए। 1.9 लिया आपने, था कितना 1.88, 1.88 का स्क्वायर तो 35.3, तो एग्जैक्ट आंसर आएगा 35.3। नहीं, ऑप्शन ए ही आने वाला है, वो तो क्लियर हो गया आप, 35.3 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ओके, 33.35.3 मतलब 35.5 in short. Tension, what is tension? Force. What is force? तो फिर इतना क्यों सोच रहे हो? Tension equal to mass into mass 1 है, मास कितना है? हाँ तो मास होने तो टेंशन कितना है? ए 35 पॉइंट, राइट? तो वही आंसर आएगा option number A, option number A, done.
नेक्स्ट क्वेश्चन, आप लोगों को कोनिकल पेंडुलम और फनल का केस याद है? हमने एक क्वेश्चन सॉल्व किया था फनल का, मैंने बताया था कोनिकल पेंडुलम का वर्टेक्स ऊपर होता है, फनल का वर्टेक्स नीचे होता है। A particle describes a horizontal circle in a conical funnel. So you have a particle which describes, describes horizontal circle in a conical funnel whose inner surface is smooth with a speed of 0.5 meter per second. What is the height of the plane of circle from vertex of the funnel? मतलब सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन इज, हमारे पास एक फनल है, वैसे आइडियली जस्ट अ मिनट, यहाँ पे दिया भी होगा structure of funnel, not given तो डजंट मैटर रियली, बना लेंगे। ओके, तो as you already know this is kind of a funnel. क्या बोला है? Particle, particle, particle describes circle. तो इसमें एक पार्टिकल है विच डिस्क्राइब्स सर्कल, मतलब it, it performs which motion? Circular motion. तो इसमें एक पार्टिकल है which describes circle, which basically performs circular motion. Okay, then आगे, इसके आगे क्या बोला है, इसके आगे आपको बताया गया है what they are telling you is whose inner surface is smooth, मतलब there is no friction, with speed 0.5 meter per second. तो ये जो पार्टिकल है इसका स्पीड कितना है? 0.5। What is the height of the plane of circle? ये जो सर्कल है ना, सर्कल जहां पे पार्टिकल क्या परफॉर्म कर रहा है? सर्कुलर मोशन। उस सर्कल के प्लेन का हाइट कितना है, कहां से? वर्टेक्स से। मतलब ये एच पूछा है इन शॉर्ट। क्या पूछा है? एच। और आपको रेडियस दिया है, कितना दिया है? कितना दिया है? बताया ना रेडियस? नहीं बताया? अच्छा स्पीड बताया, चलो ठीक है स्पीड बताया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या करोगे यहाँ पे, कैसे सॉल्व करोगे? हाँ, नॉर्मल रिएक्शन। तो पहले तो बताओ फोर्सेस कौन कौन से है? एम जी वर्टिकली, तो इसका वेट है वर्टिकली डाउनवर्ड्स एम जी। उसके बाद क्या है? Normal reaction. Normal reaction is always perpendicular to the surface in contact, मतलब ये ऐसा आएगा, something like this. Good. Then उसके बाद अगर आपको याद होगा, इसको तुम करते हो एक्सटेंड, याद है? यस। देन ये जो फोर्स है ये कौन है? नॉर्मल रिएक्शन एन। ये है रेडियस आर, ये एंगल है थीटा, ये एंगल है 90, ये एंगल है 90 माइनस थीटा। वेरी गुड। तो ये यहाँ वाला जो एंगल है कितना है? थीटा। ये थीटा है, ये 90 है, ये 90 माइनस थीटा है, तो ये कौन है? थीटा। ये कौन है? थीटा। ऐसे क्यों, क्यों ऐसा? How much is this angle? उसमें तो ये कितना है, तो बचा हुआ कितना है? थीटा। तो ये क्या है? थीटा। तो फिर नॉर्मल रिएक्शन के दो कंपोनेंट्स करोगे ना, एक है ये कौन सा है और एक है ये कौन है? एन साइन। देखो कोनिकल पेंडुलम में एन साइन की जगह पे होता है टी साइन, और यहाँ पे इस केस में, इस केस में एन साइन किसको बैलेंस कर रहा है? एम जी। उस केस में टी कॉस करता है बैलेंस और टी साइन प्रोवाइड करता है सेंट्रीपिटल फोर्स। यहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है? एन कॉस, बराबर, पक्का, राइट। इसलिए रिवीजन करके आना होता है, नहीं तो मुश्किल होगा। तो एन साइन थीटा क्या आ गया? एम जी। और एन कॉस थीटा क्या कर रहा है? M V square by R. Divide कर देंगे तो sine upon cos tan, N sine by N cos equal to M G upon M V square by R. M M cancel, तो tan थीटा इक्वल टू, मैंने आपको ये भी बताया था कि कोनिकल पेंडुलम के लिए tan theta is V square by R G और फनल के लिए tan थीटा इक्वल टू उसका उल्टा R G by V square. आ गया ध्यान में? यस। आपको क्या फाइंड करना था? हाइट। अभी हाइट आया क्या इक्वेशन में? नहीं, तो लाओ लाओ लाओ। What is tan theta by definition? Opposite upon adjacent, but by definition tan theta is opposite, मतलब r upon h, equation number 2. 1 और 2 का लेफ्ट हैंड साइड सेम है तो राइट हैंड साइड भी सेम होगा। तो from equation number 1 and 2 r by h equal to R G by V square. R पता नहीं था, गया, h आ जाएगा v square by g. V कितना है? 0.5, उसका स्क्वायर अपॉन 10, तो 0.025 मीटर, 0.025 मीटर। सेंटीमीटर में बताओ।
हाँ, 2.5। एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, तो डेसिमल दो से शिफ्ट होगा तो कितना आएगा? 2.5 सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर, हाँ किसी ने तो ए बोला ना अभी, क्या आएगा? डी, 2.5। डन।